किन्नरों से जुड़ी तमाम बातें क्या जानते हैं आप? घर में विवाह समारोह हो या बच्चे का जन्म, इन शुभ अवसरों पर बधाई लेने के लिए आते हैं किन्नर। इनकी तालियां और बोलने चलने के तरीके से भी हर कोई इन्हें पहचान लेता है कि ये किन्नर हैं या कोई और। कई नाम होते हैं इनके। हमारे यहाँ किन्नर, हिजड़ा और ना जाने क्या क्या कहते हैं। हालांकि कई जगहों पे किन्नर आम इंसान को बहुत परेशान भी करते हैं, जैसे ट्रेनों में ये यात्रियों से पैसे मांगते हुए दिखाई देते हैं। क्या आम आदमी इनके पैसे मांगने का ज़्यादा विरोध भी नहीं करता और चुपचाप निकाल कर दे देता है। बहुत से लोग ऐसा मानते हैं कि इनकी बद्दुआ नहीं लेनी चाहिए, पर क्यों नहीं लेनी चाहिए ये कोई नहीं जानता। हमारे देश में इस समय पाँच लाख किन्नर हैं। आइए जानते हैं आपको और बताते हैं किन्नर से जुड़ी हुई कुछ खास और अनोखी बातें। पहला, किन्नर समुदाय खुद को मंगलमुखी मानते हैं, इसलिए ही ये लोग बस विवाह, जन्म समारोह जैसे मांगलिक कामों में ही भाग लेते हैं। मरने के बाद भी ये लोग मातम नहीं मनाते, बल्कि ये खुश होते हैं कि इस जन्म से इनका पीछा छूट गया। दूसरा, ऐसा माना जाता है कि ब्रह्मा जी की छाया से किन्नर की उत्पत्ति हुई है। ज्योतिष के अनुसार ऐसा माना जाता है कि वीर्य की अधिकता से बेटा होता है और रज यानी रक्त की अधिकता से बेटी। अगर रक्त और वीर्य दोनों बराबर रहे तो किन्नर का जन्म होता है। महाभारत में अज्ञातवास के दौरान अर्जुन ने विहन्ना के नाम के एक हिजड़े का रूप धारण किया था। उन्होंने उत्तरा को नृत्य और गायन की शिक्षा भी दी थी। चौथा, किन्नर के दुआएं किसी भी व्यक्ति के बुरे समय को दूर कर सकती हैं। माना जाता है कि इन्हें भगवान श्री राम के वनवास के बाद वरदान प्राप्त है। कहा जाता है कि इनमें से एक सिक्का लेकर पर्स में रखने से धन की कमी दूर हो जाती है। पांचवा, किन्नर अपने आराध्य देव रावण से साल में एक बार विवाह करते हैं। ये विवाह लेकिन मात्र एक दिन के लिए होता है। शादी के अगले दिन ही रावण देवता की मौत हो जाती है और इनका वैवाहिक जीवन खत्म हो जाता है। छठा, 2014 से पहले इन्हें समाज में नहीं गिना जाता था। अभी इनके साथ कई सारी इनको कानूनी संरक्षण भी प्राप्त नहीं था। सातवां, अगर किसी के घर बच्चा पैदा होता है और उस बच्चे के जननांग में कोई कमजोरी पाई जाती है तो उसे किन्नर के हवाले कर दिया जाता है। आठवां, यह समाज ऐसे लड़कों की तलाश में रहता है जो खूबसूरत हो, जिसकी चाल ढाल थोड़ी कोमल हो और जो ऊंचा उठने के ख्वाब देखते हैं। यह समुदाय उसे नज़दीकी बढ़ाता है और फिर समय आते उसे बगिया कर देता है। बगिया यानी उसके शरीर के उस अंगे को काट देना जिसके बाद वो कभी लड़का नहीं रह सकता। नवा, किन्नरों की बददुआएं इसलिए नहीं लेनी चाहिए क्योंकि ये बचपन से लेकर बड़े होने तक दुखी रहते हैं। ऐसे में दुखी दिल की दुआ और बद्दुआ लगना स्वाभाविक है। दसवां, किसी की मौत होने के बाद पूरा हिजड़ा समुदाय एक हफ्ते तक भूखा रहता है। ग्यारह और सबसे रोचक बात, किन्नरों के बारे में अगर सबसे गुप्त को रखा गया है तो वो है इनका अंतिम संस्कार। जब किन्नर समुदाय से कोई खत्म हो जाता है तो उसे कोई आम आदमी नहीं देख सकता। इसके पीछे की मान्यता ये है कि ऐसा करने से मरने वाला फिर अगले जन्म में किन्नर ही बन जाता है। इनकी सौ यात्राएं रात में निकाली जाती हैं। सौ यात्राएं निकालने से पहले सौ को जूते और चप्पलों से पीटा जाता है। इन केसों को जलाया नहीं जाता बल्कि दफनाया जाता है। ये थी किन्नर समाज से जुड़ी हुई कुछ रोचक घटनाएं। यदि आप भी कुछ और घटनाओं के बारे में जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमारे साथ जरूर जुड़ें।